सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खा।
बाबा साहब Ambedkar की जयंती कैसे मनाएं, ये प्रश्न एक पूछा है, क्योंकि नया नया एक तरह से माहौल कह सकते हैं, ज़्यादा साल हुए नहीं हैं और अब ये फेस्टिवल बहुत बड़ा हो गया है, तो समझ में नहीं आता कैसे मनाया जाए। लोग विरोध करते हैं। कोई अगर बाबा साहब के आगे मोमबत्ती जलाता है, दिए जलाता है तो कहते हैं पूजा शुरू हो गई। कोई फूल चढ़ाता है तो कहते हैं कि पूजा करने लगे, फिर फ़ायदा क्या रहा। कोई कहता है कि व्यक्ति का पूजा हो गया। कोई अगर नहीं करता है तो कहता है कि किया नहीं। कोई अगर घर सजाता है तो कहते हैं अरे आप तो दिवाली की तरह ही घर सजाने लगे, दिवाली की तरह ही करने लगे। तो इस फेस्टिवल को, इस उत्सव को, इस जन्म के उत्सव को, बाबा साहब के उत्सव को कैसे मनाएं, मनाएं या न मनाएं, यानी ना मनाएं या मनाएं। दरअसल जब हम किसी व्यक्ति का, क्योंकि जो उत्सव होता है वो या तो किसी व्यक्ति के महान कार्य का होता है या राष्ट्र का उत्सव होता है कि राष्ट्र में जैसे राष्ट्र का बनना है या राष्ट्र को गुलामी से निकलना है या गुलामी से आ गया या कोई बड़ी अचीवमेंट राष्ट्र ने की है, मोस्टली आज़ादी के मनाए जाते हैं या संविधान के मनाए जाते हैं। भारत में भी आज़ादी के और संविधान के मनाए जाते हैं। या किसी राजा का उत्सव होता है, उसका जन्मदिन वगैरह होता है, या किसी महान पुरुष का कोई जो ऐसा काम है अत्तजन वाला, जिसको अत्तजन बोलते हैं, यानी स्वयं के धन के ऊपर होता है, वो मनाया जाता है। और भारत में जो फेस्टिवल हैं या उत्सव हैं, वो जो सीरीज है जो चलती है, वो चलती है फार्मिंग से, कृषि से। यानी जो कृषक हैं, जो किसान हैं, जो यहाँ खेती होती है, खेती को खेतरी बोलते हैं, खत्ती बोलते हैं, जो यहाँ खेती होती है, फार्मिंग होती है, सारे फेस्टिवल उससे बने हैं। फसल का आना, फसल का बोना, फसल का काटना, फलों का आना, फलों का बौर आना, मौसम का बदलना, बारिश का आना, बारिश का जाना, सर्दी का आना, सर्दी का जाना, पानी का बहना, रिवर का आना, बर्फ़ का पिघलना, पेड़ पौधों का उगना, पेड़ पौधों के कोपल निकलना, फसल का घर में आना, फसल बुआना, फसल पकना, हल चलाना, ये सारे के सारे जो फेस्टिवल हैं पुराने भारत के ही हैं। इनके स्वरूप बदल गए हैं शहरों में, क्योंकि शहरों में तो खेती वगैरह होती नहीं है, तो यहाँ एक ट्रेडिशनल परंपरा बन गई, मगर ये भारत के फार्मिंग के हैं। भारत में व्यक्तियों के जो उत्सव हैं वो बड़े ना के बराबर रहे हैं, और भारत में जो अत्तजन वाले हैं या जिनको धम्म का उत्सव बोले वो भी बड़े ना के बराबर हैं, बाद में बढ़ गए हैं। जैसे बुद्ध के बाद बुद्ध का जन्म, बुद्ध का एनलाइटमेंट और बुद्ध का जो मरण दिन है वो वैशाख पूर्णिमा को होता है, जो पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा फेमस है। या जैसे महावीर जैन का है, महावीर जैन का जो बर्थ होता है, या जैसे व्यक्तिवाचक है, तो यानी जो व्यक्ति की उपलब्धता है ये जो होता है, जैसे 14 अप्रैल को Dr Ambedkar का बर्थडे मनाते हैं लोग, तो ये फेस्टिवल व्यक्ति में आता है, यानी व्यक्ति की जो काम किया है उसके ऊपर आता है।
तो ज़ाहिर सी बात है कि आप व्यक्ति का नहीं मना रहे हैं, व्यक्ति के काम का गुणगान कर रहे हैं, उसके काम को प्रेज कर रहे हैं, उसकी प्रशंसा कर रहे हैं <coughs> और उसके काम को लोगों को बताना चाहते हैं। तो कैसे उत्सव मनाएँ? क्योंकि उत्सव मनाने की जो पुरानी ट्रेडिशन परंपरा है वो काम से हटके और एक परंपरा टाइप में आ गई है। तो उत्सव जो होता है वो दरअसल तीन तरह से होता है, जैसे बाबा साहब Ambedkar ने बताया है। एक तो शिक्षा के लिए होता है कि शिक्षा उससे प्रसार होनी चाहिए, एक संगठित होने चाहिए, यानी सब लोग सामूहिक रूप में आने चाहिए, और एक आपस में आगे की रणनीति जिसको संघर्ष कहते हैं वो बात होनी चाहिए। यानी उत्सव भी तीन चीज़ें बताते हैं कि आप इकट्ठे हो जाएं तो आपकी ताकत शो होगी, आप एजुकेशन फैलाएं तो लोगों को जनजागृति होगी कि उस व्यक्ति ने क्या काम किया क्या नहीं किया, और अगले साल तक क्या करना है आपने उसकी रणनीति बनाएं। तो जब आप उत्सव मनाएं तो उत्सव मनाने के ये तीन बिंदु ध्यान रखें कि आपने समारोह में शामिल होना है, आपने समारोह में जो एजुकेशन है, जिस व्यक्ति की एजुकेशन है वो आगे बढ़ानी है, और आपने आगे की रणनीति बनानी है जो संघर्ष की है, जिससे आगे आपका वेलफेयर हो सके, देश का वेलफेयर हो सके। अब ये अलग-अलग तरीके के हैं, जैसे बच्चों के लिए अलग चीज़ है, बड़ों के लिए अलग है, महिलाओं के लिए अलग है, जो ज़्यादा उम्र के हैं उनके लिए अलग हैं, और जो बुजुर्ग हैं उनके लिए अलग हैं, जो काम कर रहे हैं उनका अलग है, जो कहीं बाहर रहते हैं उनका अलग है, जो धार्मिक लोग हैं उनका कहीं अलग है। यानी कि तीन बिंदु पर ध्यान रखते हुए सबको अलग-अलग तरीके से मनाना है। छोटे बच्चों को ज़्यादा गूढ़ बात समझ में नहीं आती, उनको मिठाई समझ में आती है, नए कपड़े समझ में आते हैं, घर में जो दिए जलते हैं वो समझ में आते हैं, जो कोई मूर्ति रखी है वो समझ में आती है, जो कोई प्रकाश हो रहा है, लाइट हो रही है, जो एनलाइटमेंट है वो समझ में आती है, कोई फ़ोटो समझ में आता है, या एक आध वाक्य उनको समझ में आता है, जैसे जय भीम कह दिया या नमो बुद्धाय कह दिया या बाबा साहब का जय कह दिया या बाबा साहब Ambedkar का जय कह दिया। ये छोटे बच्चों को समझ में आता है। तो छोटे बच्चों को छोटे बच्चों के हिसाब से ही संसाधन देना चाहिए और उनको फ्री कर देना चाहिए कि वो जैसे चाहें वैसे खाएं पिएं मौज करें। जो थोड़े बड़े हैं उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि क्या एजुकेशन दी थी क्या नहीं दी थी, तो वो एजुकेशन के प्रचार प्रसार की सामग्री को एक दूसरे को दें, किताबें दें, पोस्टर दें, पुस्तक दें, ऑडियो दें, वीडियो दें, विजुअल्स दें, लैपटॉप दें, कंप्यूटर दें। ये जानकारी का जो साधन है ये एक दूसरे को दें। और जो तीसरे ज़्यादा बड़े लोग हैं उनको, ऐसे लोग जो कम पढ़े लिखे हैं, जो कम जानकार हैं, उनको जगह जगह जाके जानकारी देनी चाहिए, जैसा कि अधिकतर लोग करते हैं, भाषण देते हैं या बोलते हैं या संगोष्ठी करते हैं या वीडियो बनाते हैं या ऑडियो बनाते हैं, जानकारी देते हैं। और जो बुजुर्ग लोग हैं उनको सारा एक्सपीरियंस अपने लोगों को शेयर करना चाहिए। समारोह जैसे जिसका हो सके वैसे करना चाहिए। गांव है तो गांव लेवल पे इकट्ठा होना चाहिए, शहर है तो शहर के लेवल पे इकट्ठा होना चाहिए, और अच्छी तरह से एक दूसरे को कुछ ना कुछ देते रहना चाहिए, क्योंकि खुशी का मौका है। तो किसी के पास अगर मिठाई नहीं है तो उसको मिठाई देनी चाहिए। जो कम गरीब है तो ज़्यादा गरीब वाले को कुछ ना कुछ दे, जो अच्छा अमीर है वो सबको दे, यानी कि दान पारमिता के हिसाब से लोगों को मिठाई दे, कपड़े दे, किताबें दे, सहूलियत दे, कोई मौका दे, अपॉर्चुनिटी दे, कोई नौकरी दे, कोई पैसा दे, कोई रोजगार दे, भीख ना दे।
यानी भीख ना दे, उसको सहयोग करे, उसको आगे बढ़ाने का काम करे। जैसा कि अरब के देशों में होता है कि ईद के दिन वो ईदी देते हैं और ईद वाले दिन वो अपने तनख्वाह में से या जो उन्होंने कमाया उसका कुछ हिस्सा वो लोगों में दान भी करते हैं। तो वो परंपरा वहाँ से लेनी चाहिए और उनको लोगों को कुछ ना कुछ देते रहना चाहिए। जो महिलाएं हैं वो अपना गीत और संगीत, नाच और गाना, बढ़िया कपड़े, खाना ये कर सकती हैं, उनको करना चाहिए क्योंकि खुशी का मौका है और इसी से जो कल्चर है, जो संखारा है, जो संस्कृति है, वो आगे बढ़ता है और उससे आगे चीज़ें बढ़ती हैं। तो उत्सव मनाने के सारे तरीके अच्छे हैं। जिसको कुछ समझ में नहीं आता, जिसको ये समझ में नहीं आता कि बाबा साहब Ambedkar ने क्या बनाया, क्या किया, क्या नहीं किया, वो मूर्ति के आगे अगर झुकता है और चार मोमबत्ती लगाता है, उसके लिए वो बेहतर है, उसके लिए वो अच्छा है। क्योंकि आप उसको पूरी जानकारी दे नहीं पाए, उसके पास समय नहीं, आपके पास समय नहीं, वो ले नहीं पाया जानकारी, जानता नहीं है, बुद्धि का अभाव हो सकता है, जानकारी का अभाव हो सकता है, इच्छा नहीं हो सकती है, बहुत सारी बातें हो सकती हैं। मगर अगर वो नाम भी लेता है या पुरानी परंपरा के अनुसार वो किसी और मूर्ति को बदल के Ambedkar की मूर्ति रखता है या बुद्ध की मूर्ति रखता है और वहाँ जा करता है, प्रणाम करता है, अपना विश्वास दिखाता है, श्रद्धा करता है, ये भी पॉजिटिव बात है क्योंकि वो पहले स्टेप पे आया है, बच्चों जैसा ही स्टेप है मगर आगे बढ़ जाएगा। तो उसको प्रशंसा करनी चाहिए, उस पर ये नहीं कहना चाहिए अरे ये भी पूजा करने लगे तो फिर इसमें क्या रखा है, ये भी आडंबर में आ गए तो इसमें क्या रखा है। ये बड़ी निकम्मी और घटिया बात है क्योंकि जिसको जो बच्चा बुद्धि का है, जिसको समझ में नहीं आया, उसके लिए वो बेहतर है, बच्चों को समझाने के लिए बेहतर है। क्योंकि बुद्ध की मूर्ति बुद्ध के पाँच साल बाद बनी है, बाबा साहब की जो फ़ोटो है बाबा साहब के मरने के बाद बने हैं, किसी भी संत के फ़ोटो उसके जाने के बाद बनते हैं। तो वो बच्चों के लिए होते हैं कि देखो ये व्यक्ति ऐसा था, इसने ये काम किए, ये काम किए, इसको आप मन में बसा लो। तो वहाँ पहला नाम मन के अंदर लिखा जाता है कि ये फ़ोटो, ये व्यक्ति अच्छा है, तो उसके हिसाब से अच्छा है। तो इसलिए इसको धूमधाम से मनाना चाहिए और इसका पूरा महीना मनाना चाहिए, इसका पूरा साल मनाना चाहिए, क्योंकि आपको जो तीन बातें मनाने की हैं वो एक दिन के लिए नहीं है। जैसे आपको शिक्षित होना है तो शिक्षित करना है या शिक्षित लगातार आगे बढ़ते रहना है तो वो एक दिन की बात नहीं है, वो तीन सौ पैंसठ दिन और चौबीस घंटे का प्रोसेस है। आपको लगातार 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 जो शिक्षा है, जो जो शिक्षा है, जो एजुकेशन है, वो लेते रहना चाहिए और देते भी रहना चाहिए। लेते रहें, खाली देते रहे, देंगे नहीं उसका कोई फ़ायदा नहीं है। कोई व्यक्ति बहुत बड़ा पीएचडी, डॉक्टर, डीलीट फलाना फलाना हो और Dr Ambedkar से भी ज़्यादा पढ़ जाए और एक अक्षर किसी को बता ना पाए, वो ऐसा ही समझो जैसे अनपढ़ आदमी है, क्योंकि उसका कुछ फ़ायदा तो हुआ नहीं। पढ़े लिखे का फ़ायदा तब है जब वो पढ़ाए। और कोई अनपढ़ व्यक्ति भी है, आठवीं पास है, मेरी तरह अगर कोई आठवीं पास है और वो लगातार लगातार लोगों को बताता है तो वो डॉक्टर से, प्रोफेसर से, डीलीट से बेहतर है, क्योंकि वो लगातार लगातार जानकारी लोगों को।
इसलिए और जो समारोह है, जो समारोह का मतलब है जहाँ पे सब लोग एक साथ समानता से इकट्ठे होते हैं, तो वो लगातार होते रहने चाहिए। तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटे एक रूपरेखा बनाते रहना चाहिए, मोहल्ले में, घर में, रिश्तेदारों में, पड़ोस में। कभी बड़ा समारोह, कभी छोटा समारोह, कभी गोष्ठी, कभी संगोष्ठी, कभी संस्था, ये सब चलते रहने चाहिए। और एजुकेशन का प्रचार और संघर्ष उसी से अपने आप हो जाता है, क्योंकि जब आप विचार करेंगे और जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो संघर्ष है, ये संघर्ष अपने आप होता है। भगवान बुद्ध के समय में एक दिन बड़ा मशहूर था, शनिवार। वार माने मौका होता है और शनि माने जो होता है, शनि माने होता है से वाला है, शे वाला नहीं है। शनि माने होता है संगठित रहना, इकट्ठा होना। यानी कि सात दिन में एक दिन फिक्स था कि सब लोग इकट्ठे होते थे, उसी को शनिवार बोला करते थे, यानी इकट्ठे होने का मौका। और ये बड़ा ग्लोरियस और बहुत बढ़िया होता था। इसलिए जो बाहर से लोग आए उन्होंने शनिवार को घोषित कर दिया कि एक ख़राब दिन है, ये बेकार है, क्योंकि सब लोग इकट्ठे होंगे तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ अच्छी बात करेंगे, तो जो लोग उनके विरोध हैं उनके लिए दिक्कत होगी। तो जो बाहर से लोग आए, जो बमर थे, उन्होंने कहा शनिवार ठीक नहीं है। यहाँ के लोगों ने भी मान लिया शनिवार ठीक नहीं है। दरअसल शनिवार वो दिन है जो बुद्ध के समय सारे लोग और बुद्ध से पहले भी एक साथ इकट्ठे होकर अपने वेलफेयर की बात करते थे, अपने देश की उत्थान की बात करते थे, अपनी वेलफेयर की। इसलिए आप खुद समझदार हैं, तीन बातें ध्यान रखनी है। खूब बर्थडे मनाइए, पूरे अप्रैल मनाइए और पूरे साल मनाइए, लगातार मनाते रहिए। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं।
Gacchami.
Dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Sanghaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi buddhaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।